नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम reasoning के थर्टी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को पढ़ने वाले हैं। यह reasoning का जो है सातवां भाग है। इससे पहले हमने जो है सात छः Practice Set जो है करवा चुका है। अगर आप इससे पहले की वीडियो नहीं देखे हैं तो आप उन वीडियो को ज़रूर जाके देखिए। आपको एक एक क्वेश्चन को जो है कॉन्सेप्ट के साथ हमने जो है करवाया है, तो आपके जो है वे सब क्वेश्चन काफ़ी जो है क्लियर हो जाएंगे। इसमें जितने भी क्वेश्चन लिए गए हैं सब जो है rrb में पूछे गए प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन हैं। तो चलिए हम बिना देरी के वीडियो की शुरुआत करेंगे। यहाँ से देखेंगे पहला क्वेश्चन क्या है, उस विकल्प का चयन करें जिसका तीसरे पद से वही संबंध है जो दूसरे पद का पहले से है। ठीक है, anology का क्वेश्चन है। जैसे यहाँ पे लिखा है सूक्ष्मदर्शी, दूरदर्शी, यहाँ लिखा है आवर्धक ग्लास। ठीक है, तो यहाँ पे क्या रिलेशन है, यहाँ पे जिस प्रकार से जो सूक्ष्मदर्शी होता है इसका उपयोग किसमें किया जाता है, नज़दीक की वस्तु को देखने के लिए। सूक्ष्मदर्शी का प्रयोग किसमें किया जाता है, किया जाता है तो नज़दीक की वस्तु को देखने के लिए। और दूरदर्शी का उपयोग हम जो है दूर की वस्तु को देखने के लिए करते हैं। तो आपको यहाँ पे बताना है आवर्धक लेंस, आवर्धक ग्लास ये क्या करता है। आवर्धक लेंस का उपयोग हम नज़दीक की वस्तु को देखने के लिए करते हैं। आवर्धक लेंस का जो है उपयोग नज़दीक की वस्तु को देखने के लिए करते हैं। तो इसका मतलब जो दूर की वस्तु है, दूर की वस्तु है, वस्तु है उसको देखने के लिए हम किसका उपयोग करेंगे, तो इसका जो है करेक्ट आंसर हो जाएगा ए, बाइनाकुलर्स। बाइनाकुलर्स इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है दूरबीन। क्या होता है, दूरबीन होता है। ठीक है, तो आप यहाँ से इसको याद भी कर लेंगे कि बाइनाकुलर्स मतलब क्या होता है, दूरबीन होता है। दूरबीन से क्या किया जाता है, दूर की वस्तु को जो है, दूर की वस्तु को देखने के काम में आता है। और आवर्धक लेंस का उपयोग क्या जो है कहाँ पे किया जाता है, नज़दीक की वस्तु को देखने के लिए किया जाता है। ठीक है, तो इसका आंसर ए सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उस विकल्प का चयन करें जिसमें दिए गए शब्दों के बीच का संबंध अन्य विकल्पों में दिए गए शब्दों के बीच के संबंध से भिन्न है। ठीक है, तो यहाँ पे आपको क्या करना है, यहाँ पे चारों ऑप्शन आपको देखना है। इसमें से चार जो हैं, तीन एक दूसरे के क्या होंगे, लगभग एक दूसरे से क्या है, सिमिलर होंगे, समान होंगे, एक क्या होगा, भिन्न होगा। जैसे पहला ऑप्शन अगर हम इसकी बात करें, सीमा देश, तो देश होता है ना, जो कंट्री है उनकी सीमाएं होती हैं। ठीक है, देश की क्या होती हैं, सीमाएं होती हैं। जैसे भारत है तो भारत के जितने पड़ोसी देश हैं उनके बीच में क्या है, सीमाएं हैं। उसी प्रकार से क्या यहाँ पे क्या कहा गया है, देश सीमा है, यानी देश देशों के बीच में क्या होती हैं, सीमाएं होती हैं। तटरेखा समुद्र, यानी जो समुद्र में क्या होता है, तटरेखाएं होती हैं। समुद्र की क्या होती हैं, तटरेखाएं होती हैं।
पुल इस्पात, ये है क्या, पुल, पुल किसका बनता है, तो इस्पात का भी, स्टील का भी ब्रिज बनता है, ठीक है। अब यहाँ पे क्या लिया है, दीवार कमरा, तो कमरे में क्या होती है, दीवार होती है, तो ये भी एक प्रकार से बाउंड्री का ही काम करता है, जो दीवार है कमरे की बाउंड्री का काम करता है। इसका मतलब ए, बी और डी ऑप्शन क्या है, एक दूसरे के सिमिलर है, लेकिन यहाँ पे पुल इस्पात, पुल इस्पात यानी जो इस पुल जो बनाया गया है, ब्रिज जो बनता है वो किसका बनता है, स्टील का उसमें यूज होता है, यानी स्टील का भी ब्रिज बनता है। तो ये ऑप्शन क्या हो जाएगा इसका, ऑप्शन सी एकदम करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, सूचीबद्ध चार शब्दों में से तीन किसी तरह से संगत हैं, यानी इसमें क्या है, तीन सिमिलर हैं और जो सिमिलर मतलब एक समान नहीं है उसको क्या करना है, अलग करना है। जैसे ऑप्शन ए है इंडिया, ऑप्शन बी में क्या है ऑस्ट्रेलिया, यहाँ सी में क्या है अफ्रीका और यूरोप। तो देख रहे हैं यहाँ पे चारों में क्या है, चारों आपको, चारों में से जो असंगत होगा उसको आपको बता, बताना होगा, ठीक है। तो जैसे इंडिया, इंडिया क्या है, एक देश का नाम है, ठीक है, ये हमारा देश है इंडिया। ये ऑस्ट्रेलिया क्या है, ऑस्ट्रेलिया, ऑस्ट्रेलिया क्या है, एक महाद्वीप के अंतर्गत आता है, ठीक है, ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप के अंतर्गत आता है। अफ्रीका भी क्या है, महाद्वीप है। यूरोप भी क्या है, एक प्रकार का महाद्वीप है। लेकिन इंडिया क्या है, एक कंट्री है, एक देश है, इसलिए क्या है, ये सब जो है इन तीनों से अलग है, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे। अब यहाँ पे क्या है, चौथा क्वेश्चन में दिया है कि, अ, निम्न, अ, कौन सा शब्द नीचे दिए गए संबंध को सर्वोत्तम ढंग से पूर्ण करेगा। जैसे यहाँ पे क्या लिखा है, अब यहाँ पे कोडिंग डिकोडिंग का कुछ पैटर्न मत आप लगा दीजिएगा। यहाँ पे लिखा है क्या, जीके का जो है, जीके अगर आपका अच्छा है तभी आप क्वेश्चन कर पाएंगे। जैसे लिखा है कि चार मीनार इंडिया, चार मीनार, चार मीनार क्या कहाँ पे स्थित है, इंडिया में। कहाँ पे, इंडिया में। इंडिया में किस जगह पे, ये जो है तेलंगाना में है, तेलंगाना के हैदराबाद में, ये हैदराबाद में, तेलंगाना के हैदराबाद में है, ठीक है। चार मीनार कहाँ पे है, इंडिया में। तो उसी प्रकार से जो पिरामिड होता है, पिरामिड कहाँ प्रसिद्ध है, किस जगह पर, ये जो है इजिप्ट यानी मिस्र का जो होता है गीजा का पिरामिड जो होता है काफ़ी प्रसिद्ध है, इसलिए ऑप्शन इसका भी एकदम करेक्ट हो जाएगा, इजिप्ट यानी मिस्र। मिस्र में क्या है, पिरामिड होती है। नेक्स्ट देखेंगे, अब पांचवा क्वेश्चन हम देखेंगे।
पांचवें क्वेश्चन में क्या है, ये कोडिंग डिकोडिंग का ही क्वेश्चन है अगर देखा जाए, लेकिन क्या है anology का ये क्या है, एक टाइप है। लेकिन आपको इसमें अगर प्लेस वैल्यू याद है सभी लेटर की तो आप आसानी से कर सकते हैं। जैसे बी आई एल आर को क्या लिखा गया है, E F double O, E F double O. देख रहे हैं बी से ई बन रहा है, बी की प्लेस वैल्यू टू और ई की फाइव, तो दो में तीन जोड़ा गया है, पाँच हो गया है। इसका आई का कितना होता है, नाइन होता है, नाइन से सिक्स हो रहा है, इसका मतलब माइनस थ्री हो रहा है। फिर इसका कितना होता है, बारह, बारह ए हो कितना होता है, ओ पंद्रह होता है, इसका मतलब बारह से ए कितना हो रहा है, पंद्रह हो रहा है। फिर ए हो गया, और इसकी वैल्यू आर की अट्ठारह और इसका पंद्रह है, यहाँ से माइनस थ्री। तो पैटर्न क्या हो रहा है इसका, plus three minus three plus three minus three. आप इसमें वही पैटर्न लगाइए। यहाँ पे क्या प्लस थ्री करेंगे तो कितना हो जाएगा, सिक्स, यानी यहाँ पे हो जाएगा एफ। फिर क्या है, जे, जे का कितना होता है दस, दस में से तीन घटा देंगे तो सात, एफ जी, कहीं भी एफ जी है, यस, ऑप्शन ए इसका करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, तो आगे बढ़ने की जरूरत ही नहीं है, अपना टाइम क्यों आप लॉस करेंगे इसमें करके। तो यहाँ पे क्योंकि कोई ऑप्शन और है ही नहीं एफ और जी से, तो ऑप्शन ए इसका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन चलेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन उस विकल्प का चयन करें जो तीसरे पद से, ठीक है, तो ये भी क्या है, इसको भी हम देखेंगे। जैसे बी एल सी और यम को क्या लिखा गया है, F H G I, F H G I कैसे लिखा गया है आप देखेंगे। इसकी प्लेस वैल्यू लिख लो हम पहले, बी का टू होता है, एल का बारह, सी का थ्री, इसका क्या होता है थर्टीन, यहाँ इसको सिक्स होता है, ये एट, यहाँ पे सेवन और इसका नाइन, आई का नाइन। अब हम यहाँ पे देख रहे हैं क्या हो रहा है, बी से एफ हो रहा है, यानी प्लस फोर जुड़ रहा है इसमें, क्या हो रहा है, प्लस फोर हो रहा है। फिर बारह से आठ हो रहा है, इसका मतलब चार इसमें से घट रहा है। फिर इसमें क्या हो रहा है, चार जुड़ रहा है। फिर इसमें चार क्या हो रहा है, घट रहा है, यानी प्लस चार माइनस चार प्लस चार माइनस चार। यहाँ पे हम वही काम इसमें करेंगे। अच्छा, ग्यारह में हम चार जोड़ दिए, कितना आ गया, पंद्रह। पंद्रह किसका होता है, ओ का। फिर क्या है, यहाँ पे एच, एच का आठ होता है, आठ में से अगर चार घटा दें तो चार हो जाएगा, तो चार किसका होता है, डी का, ओ डी, ओ डी सब ऑप्शन में दिया है, नहीं इस ऑप्शन में नहीं है, इसमें भी नहीं, आ, यानी ऑप्शन जो है ए या सी में से कोई होगा। अब आगे और देख लेंगे। फिर हमको चार जोड़ना है, यहाँ इसका कितना होता है तेईस, ठीक है, तेईस में चार जोड़ेंगे कितना हो जाएगा, तेईस में चार जोड़ेंगे तो सत्ताईस हो जाएगा। लेकिन लेकिन सत्ताईस तो लेटर कैसे होता है, जैसे देखो ए से हमने शुरुआत किया, जेड तक पहुँचे तो छब्बीस हो गया। फिर अगर हम देखें तो ए ही हो आएगा, ए बी सी डी ऐसे ही आएगा, यानी छब्बीस के बाद सत्ताईसवां लेटर मतलब कौन, ए, तो इसके बाद ए आ जाएगा। तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, ऑप्शन ए सही हो जाएगा। हम आगे बढ़ जाएंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। इसमें क्या है, यहाँ के ओ टी टी को क्या लिखा गया है, ए ई एफ जे लिखा है। प्लेस वैल्यू पहले लिख लेते हैं, ग्यारह पंद्रह सोलह बीस, इसका एक पाँच छः, इसका दस। अब देखो यहाँ से क्या हो रहा है, अगर हम यहाँ पे देखें एक चीज़ तो ग्यारह से एक हो रहा है, यानी अगर दस इसमें से घटाएं, फिर यहाँ दस यहाँ से भी घटा दें, यानी दस क्या हो रहा है, सब जगह से दस माइनस हो रहा है। अब यहाँ से भी हम दस का माइनस कर लेते हैं, ये क्यू है सत्रह, सत्रह में से दस घटाएंगे तो सात हो जाएगा, यानी जी आएगा। तो ऑप्शन सही है, ऑप्शन कौन सा, सी सही है, क्योंकि इसमें तो आना नहीं है, ठीक है, ये भी नहीं होगा, ये भी नहीं होगा, तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, ऑप्शन सी सही हो जाएगा। क्यों हम जो है अपना समय इधर हम क्या करें, अपना समय जो है लॉस क्यों करेंगे, जब हमारा आंसर मिल गया यहाँ से। तो फिर देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन, ये क्या है आपका, आ, इसमें भी वही करना है इसमें, लेकिन एक न्यूमेरिकल आपको पार्ट दिया हुआ है, रिलेशन में है, आपको नेक्स्ट रिलेशन आपको बताना है। जैसे अगर पंद्रह से नब्बे कैसे बना, पंद्रह से नब्बे कैसे बन रहा है, अगर हम बात करें पंद्रह से नब्बे बनाने के लिए, तो यहाँ से अगर हम फिफ्टीन का सिक्स बार टेबल पढ़े, मैंने पंद्रह छक्का नब्बे कितना हो गया, पंद्रह मल्टीप्लाई सिक्स कर दें तो कैसे आ रहा। अगर हम यहाँ पे देखें तो पाँच एक छः, पाँच एक छः, छः में अगर पंद्रह से मल्टीप्लाई कर दिए तो कितना आ गया, नब्बे। अच्छा, अब इस चीज़ को देखिए, यहाँ पे क्या है, अगर इनको जोड़ें हम, एक यूनिट नंबर इनका जो है एक इकाई मतलब जो है एक एक अंक को जोड़ें, जैसे तीन में जीरो और दो, तीन दो दो पाँच हो जाएगा। अगर पाँच में अब फिर यहाँ पे दिया क्या है, दो सौ तीन दिया है, मल्टीप्लाई करके देखें तो पाँच तीन या पंद्रह हो जाएगा, और पाँच दो पाँच दूनी दस, तो कितना आ रहा है, ये चीज़ आ रहा है, यानी सेम पैटर्न इसमें होना चाहिए। छः एक सात, सात में अगर हम मल्टीप्लाई कर दें किससे, किससे, सोलह से, कितना आ जाएगा, सोलह छक्का छियानवे, सोलह सत्ते एक सौ बारह, तो ऑप्शन बी एकदम करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट चलेंगे। अब देख यहाँ पे क्या देखना है कि इन जो तीन जो यहाँ पे नंबर दिया है इस इसमें क्या सिमिलरिटी है, वही सिमिलरिटी इन ऑप्शन में ढूंढना है और उसको जो है हमको जो है करेक्ट करना है। जैसे पंद्रह सात एक सौ दस, पंद्रह सात एक सौ दस, तो कैसे ये चीज़ बन रहा है, कैसे एक दूसरे से रिलेशन इसमें है, ये हमको यहाँ से पता करना है। पंद्रह सात एक सौ दस, पंद्रह सात एक सौ दस, अगर हम यहाँ से पंद्रह का मल्टीप्लाई कर दें किसमें, सात में, पंद्रह का मल्टीप्लाई करें इसमें, पंद्रह सत्ते कितना होता है एक सौ पाँच प्लस क्या कर दें पाँच कर दें तो एक सौ दस आ जाएगा। ठीक है, एक सौ, हाँ, एक सौ दस। अब यहाँ पे भी वही चीज़ हम क्या करें, आ, देखें अप्लाई हो रहा है कि नहीं हो रहा है। तो अट्ठारह पच्चीस यहाँ देख लीजिए ऑप्शन ए क्या है अट्ठारह, और उसके बाद जो दूसरा नंबर है उससे मल्टीप्लाई कर दें, अट्ठारह पच्चीस नब्बे, नब्बे में फिर कितना जोड़ना है पाँच को जोड़ना है, नब्बे में कितना जोड़ना है, यहाँ पे पाँच जुड़ रहा है तो यहाँ पे भी अट्ठारह पच्चीस नब्बे और नब्बे पाँच पंचानवे, यानी ऑप्शन ए ही जो है इसका सही हो जा रहा है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, छत्तीस दो सौ सोलह, छत्तीस दो सौ सोलह, छत्तीस का संबंध दो सौ सोलह से कैसे हो सकता है, यानी अगर छः का हम स्क्वायर कर दें, छः के छत्तीस हो गया, और छः का क्यूब भी कितना होता है दो सौ सोलह होता है। ठीक, ठीक उसी प्रकार से अगर इक्यासी को हम देखें तो नौ का स्क्वायर करें तो इक्यासी आ जाएगा, लेकिन अगर हम नौ का क्यूब कर दें, नौ का क्यूब कर दें तो कितना हो जाएगा सात सौ उनतीस होता है। नौ का क्यूब कितना होता है, याद रखेंगे आप इसको, नौ का क्यूब कितना होता है सात सौ उनतीस, ऑप्शन बी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे हम, इसमें क्या है, अट्ठारह का संबंध पैंतालीस से है, अट्ठारह पैंतालीस बनाना है हमको, अट्ठारह से पैंतालीस बनाना है। अच्छा, जब अट्ठारह से पैंतालीस बन जाएगा तब हम क्या करेंगे, आसानी से चौंतीस का जो है आगे जो रिलेशन बनेगा हम इसका जो है आंसर बना के दे सकते हैं। तो यहाँ पे हम देखेंगे पैंतालीस कैसे बन रहा है, पैंतालीस कैसे बन रहा है, तो यहाँ पे अगर हम देखें तो अट्ठारह के लिए क्या है, अगर इसका हम करें नौ दूनी अट्ठारह, नौ दूनी अट्ठारह, और यहाँ पर करें हम नौ पच्चे पैंतालीस, नौ दूनी अट्ठारह, नौ पच्चे पैंतालीस हो रहा है, ठीक है। नौ दूनी अठारह, एक सिंगल रिलेशन इसमें, और फिर यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं, नौ पच्चे पैंतालीस हो रहा है। अच्छा, इसमें अगर हम अप्लाई करें तो सत्रह गुणा अगर दो कर दें तो चौंतीस हो जाएगा, सत्रह गुणे दो कर दें तो चौंतीस हो जाएगा। लेकिन अगर हम सत्रह का यहाँ पे पाँच है ना, तो सत्रह का मल्टीप्लाई फाइव से कर दें, सत्रह का मल्टीप्लाई कितने से, फाइव से कर दें तो कितना आ जाएगा, एट्टी फाइव। तो एट्टी फाइव ऑप्शन में है, यस ऑप्शन में है, ऑप्शन ए इसका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट देखेंगे, यहाँ पे लुप्त संख्या जो है ढूंढना है हमको। यहाँ पे क्या हो रहा है, छः सौ छिहत्तर, छः सौ छिहत्तर से आठ सौ इकतालीस बनाना है, ठीक है। अगर ये चीज़ बन जाता है तो आगे चीज़ें क्या हो जाएंगी, ये रिलेशन हम इसमें निकाल सकते हैं। तो जैसे छः सौ छिहत्तर कैसे हो रहा है, छः सौ छिहत्तर अगर देखें तो ये क्या होता है, ये छब्बीस का स्क्वायर होता है। इसका ये छब्बीस का स्क्वायर होता है छः सौ छिहत्तर। और आठ सौ इकतालीस किसका होता है, आठ सौ इकतालीस किसका होता है, ये हो जाएगा आपका उनतालीस का, इसका उनतालीस का स्क्वायर कितना होता है, आठ सौ उनतीस का, सॉरी उनतालीस नहीं, क्या है, उनतीस का स्क्वायर, उनतीस का स्क्वायर कितना होता है, आठ सौ इकतालीस होता है। तो छब्बीस में कितना जोड़ा गया है, छब्बीस में तीन जोड़ा गया है, तब जाके उनतीस हुआ, उनतीस का स्क्वायर आठ सौ इकतालीस होता है। अब हम तीन सौ चौबीस देख लेते हैं, तीन सौ चौबीस किसका स्क्वायर है, तीन सौ चौबीस जो है ये अट्ठारह का स्क्वायर है, ठीक है। अब हमको अट्ठारह में कितना जोड़ना है, अट्ठारह में तीन जोड़ देना है, तो अट्ठारह में तीन जोड़ेंगे तो कितना जाएगा, इक्कीस। अगर इक्कीस का स्क्वायर हम कर दिए, इक्कीस का स्क्वायर कितना होता है, फोर वन फोर, चार सौ इकतालीस। ऑप्शन कौन सा सही हो जाएगा, ऑप्शन सी सही हो जाएगा। तो आपको स्क्वायर और क्यूब क्या होना चाहिए, याद होना चाहिए, आना चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पैंतीस का रिलेशन सात से है, पैंतीस का रिलेशन सात से है, यानी यहाँ पे एक चीज़ क्लियर है कि यहाँ पे सात का अगर मल्टीप्लाई हम पाँच से कर दें तो ये चीज़ आ जाएगा। अच्छा, इसका मतलब वन ट्वेंटी फाइव लाने के लिए, एक सौ पच्चीस लाने के लिए अगर हम किस में पाँच से मल्टीप्लाई कर दें कि एक सौ पच्चीस आ जाए। अच्छा, दस से करेंगे पाँच में पचास आ जाएगा, पाँच से करेंगे तो पच्चीस आ जाएगा, पंद्रह से करेंगे पंद्रह पच्चीस पचहत्तर हो जाएगा, लेकिन पच्चीस से करेंगे तो ऑप्शन डी सही हो जाएगा पच्चीस, क्योंकि पच्चीस का मल्टीप्लाई पाँच से करेंगे तो एक सौ पच्चीस हो जाएगा, ठीक है। अब चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। यहाँ पे क्या है, एग्जैक्ट, क्या है, एग्जैक्ट लिखा है।
एग्जैक्ट को क्या लिखा गया है, nine one six eight five, nine one six eight five लिखा है। फिर यम I L के को सेवन टू फोर थ्री लिखा है। अब पूछ रहा है कि उसी कूट भाषा में मेल्ट को क्या लिखेंगे, इसको यम ई एल टी। एक चीज़ हम देखते हैं ना कि पहले जब इस टाइप के क्वेश्चन होते हैं तो उसमें हम देखते हैं कि क्या जो, अ, क्वेश्चन जिसके बारे में पूछ रहा है, क्या ऊपर जो दिया हुआ जो कोडिंग जो कोडेड, अ, फॉर्म में है उसमें क्या लेटर मैच कर रहा है। जैसे इसमें यम है तो यम मान लो यहाँ पे भी है, अच्छा ई है तो ई इस वाले में है, ठीक है, यहाँ पे है। फिर यल को देखेंगे तो यल इसमें भी है, इसमें है यल। फिर हम टी को देखें तो टी कहाँ पे है, यहाँ पे है। यानी क्या है, इसका कोड इसी में क्या है, छिपा हुआ है। एम ई एल टी का कोड इसी में छिपा हुआ है। तो अगर हम पहले यम का कोड देखें तो यम से क्या है, सेवन है, तो यहाँ पे सेवन लिख देंगे। देख रहे हैं ऑप्शन कहीं है, ऑप्शन ए ही मैच कर गया। चाहिए तो हम आगे आपको बता सकते हैं। ई का, ई का यहाँ से पता चल जाएगा वन, ई का क्या है, एम ई है, तो ई का यहाँ से क्या हो जाएगा नाइन, ठीक है। फिर क्या है, यल, यल कहाँ पे है, यल दूसरे, अ, जो है लास्ट से दूसरा है, तो यहाँ से दूसरा फोर हो जाएगा, फोर हो जाएगा। बचा टी, टी यहाँ से टी लास्ट में है तो टी का फाइव है, तो एम ई एल टी का seven nine four five, seven nine four five. अब बताओ अपना समय इधर गंवाने से कोई फ़ायदा हुआ? नहीं हुआ। अगर आपको इस तरह से क्वेश्चन मिलते हैं तो अगर आ, क्या करेंगे आप, अगर एक या दो लेटर मैच किया तुरंत आप ऑप्शन जो है टिक करके आगे बढ़ सकते हैं। अपना समय इसमें जो है बर्बाद करने की जो है आवश्यकता नहीं है। नेक्स्ट देखेंगे क्वेश्चन, जिस कूट भाषा में peninsula, P E N I peninsula, N I N S U L A, ठीक है, को क्या लिखा गया है, वन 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 लिखा गया। अरे भाई ये कैसे लिखा गया है, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, नौ लेटर हैं और यहाँ पे लिखा गया है एक सौ ग्यारह लिखा हुआ है। तो एक चीज़ मैं आपको बार बार बता रहा हूँ कि अगर इस तरह से कोई चीज़ आपको सामने आता है तो इसका मतलब है कि इन सबको क्या किया गया है, जोड़ा गया है। जैसे पी को, पी की प्लेस वैल्यू कितनी है, सबकी प्लेस वैल्यू को लिख कर क्या किया गया है, जोड़ दिया गया है। पी का सोलह, ई का पाँच, एन का चौदह, आई का नौ, एन का चौदह, एस का कितना है, एस का उन्नीस, फिर इसका यू का इक्कीस, एल का बारह और ए का एक है, ठीक है।
अगर इसको हम क्या करेंगे, अगर हम जोड़ें तो जोड़ के देख लेते हैं, आप भी जोड़िए, यहाँ से जोड़िए, यहाँ सोलह सोलह चार बीस दस तीस, तीस पाँच पैंतीस, पैंतीस हो जाएगा, पैंतीस पाँच चालीस, चालीस चार चौवालीस, चौवालीस और चौवालीस चार आपका हो जाएगा अड़तालीस, अड़तालीस दस अट्ठावन, अट्ठावन अट्ठावन दो साठ, दस सत्तर, सात सतहत्तर, सतहत्तर अठहत्तर और अठहत्तर और बीस अट्ठासी, कितना हो जाएगा, अट्ठानवे, अट्ठानवे हो जाएगा, अट्ठानवे दो क्या हो जाएगा, सौ हो जाएगा और दस एक सौ दस हो जाएगा, एक सौ दस और एक ये हो जाएगा तो कितना हो जाएगा एक सौ ग्यारह। ठीक है, जोड़ने के बाद कितना आ जाएगा एक सौ ग्यारह। सेम आपको यहाँ से आपको करना है, तो यहाँ से प्लेस वैल्यू लिख लो पहले ही, डी का फोर, आई का नाइन प्लस सी का थ्री प्लस क्या है एच का एट, एच का एट, ओ का फिफ्टीन प्लस टी का ट्वेंटी प्लस ओ का फिफ्टीन प्लस एम का थर्टीन प्लस वाई का ट्वेंटी फाइव। अगर हम इन सबको जोड़ेंगे तो कितना आना चाहिए, तो जोड़ के देख लीजिए आप इसको, जोड़ के इसको देखिए, यहाँ से जोड़िए, नौ चार तेरह, तेरह तीन सोलह, सोलह चार बीस, चार चौबीस हो जाएगा, चौबीस दस चौंतीस, चौंतीस पाँच हो जाएगा आपका उनतालीस। ठीक है, और यहाँ उनतालीस हो जाएगा, उनतालीस में आप बीस जोड़ दीजिए, उनतालीस तो ये हो जाएगा आपका उनसठ, उनसठ के बाद हो जाएगा आपका उनसठ एक साठ, दस सत्तर चौहत्तर हो जाएगा, चौहत्तर, चौहत्तर में आ, तीन जोड़िए, चौहत्तर तीन हो जाएगा आपका सतहत्तर, सत्तासी हो जाएगा, सत्तासी में पच्चीस जोड़िए, सत्तासी में पच्चीस तो आपका आ जाएगा एक सौ बारह। ठीक, ऑप्शन डी इसका क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलिए। यहाँ पे भी क्या है, जे का सेवनटीन, एन का थर्टीन, तो आप जो है इसका कोड लिखना है, ठीक है ना। तो जूनियर को क्या लिखा जाएगा, जे का सत्रह, वैसे भाई जे की तो प्लेस वैल्यू दस होती है, यहाँ पे सत्रह है, एन का चौदह होता है, ये तेरह लिखा है। तो लॉजिक क्या है, लॉजिक ये है कि जे को क्यों लिखा है।
इसका मतलब ये क्या है, एक दूसरे के विपरीत हैं। एन का चौदह, चौदह होता है लेकिन तेरह लिखा है, तेरह किसका होता है, यम का, तो यम एन का क्या है, विपरीत होता है। इसका मतलब क्या है, जितने भी यहाँ पे लेटर दिए हुए हैं सबका हमको विपरीत लिखना है। जैसे जे है तो जे का विपरीत क्या होगा, जे का क्यू होगा, क्यू को हम क्या लिखेंगे, सत्रह। यू, यू का एफ होता है तो सिक्स, एफ का सिक्स हो जाएगा। एन तेरह, एन चौदह, तो यहाँ पे तेरह देख लो, सत्रह छः तेरह, सत्रह छः तेरह कहीं है, सत्रह छः तेरह मिल गया ऑप्शन डी, तो ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्या है, यदि किसी निश्चित कोट में एट को ये लिखा गया है, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, एक दो तीन चार पाँच, तो एट को एट लिख दिया गया। अच्छा सेवन को क्या है, हाँ इलेवन है, कितना है, इलेवन है, तो इलेवन को भाई ये तो इसमें देख लो क्या है लॉजिक, इलेवन को इलेवन बार इलेवन तक का नंबर लिख दिया गया है। यहाँ एट है तो एट तक का नंबर, तो सिक्स है तो सिक्स तक का नंबर लिख दो, one two three four five six. भाई ऐसे भी क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। ऑप्शन सी Group d में आया हुआ है क्वेश्चन है, हल्के मत लेना इसको, ठीक है। अगर नहीं आप समझ पाते हैं तो फिर आप इसमें कोडिंग डिकोडिंग का लगाते रहिए आप, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, एटीन, एटीन क्वेश्चन देखो क्या है, B I R B A L, ठीक है। इसको क्या लिखा गया है, R I B L A B. आपको कुछ समझ में आ रहा है? यहाँ पे देख रहे हो आई, आई का प्लेस जो है चेंज नहीं किया गया है, यहाँ पे ए का प्लेस चेंज नहीं किया गया है, लेकिन आर का जो है प्लेस चेंज कर दिया गया है, ठीक है। यहाँ अब इस वाले में देखो D I E S E L, अब हमको क्या करना है, इसको यहीं पे रख देना है, यहाँ पे ई को भी यहीं पे रख देना है, उसके बाद हमको क्रॉस करके लिख देना है। जैसे ई यहाँ आ जाएगा, डी यहाँ आ जाएगा, यस यहाँ आ जाएगा, एल यहाँ आ जाएगा, तो बनेगा क्या, E I D E I D L E I D L E S, option A सही है। अब इस टाइप के क्वेश्चन तो मैं जो है हर Practice Set में जो है आपको करवा रहा हूँ। तो चलिए यहाँ पे हमको पूरा नहीं पढ़ना है, यहाँ पे देख लेना है क्या ऑलवेज की कोडिंग हमको बतानी है, किसकी, ऑलवेज की कोडिंग बतानी है। अब हम पढ़ते हैं यहाँ पे ये देखो भाई कोई लैंग्वेज है, कैंप लैम्प टेम्प्स का मतलब क्या है, स्पीक द ट्रूथ, ठीक है। वैसे बिस टिम नाक का मतलब है ऑलवेज सीक नॉलेज, वैसे टिम टेम सिक का मतलब है नॉलेज इज ट्रूथ, ठीक है। वैसे आप यहाँ पे देखते जाइए, तो हमको ऑलवेज से मतलब है, ठीक है, हमको ऑलवेज की कोडिंग चाहिए, ऑलवेज की कोडिंग चाहिए। अच्छा अब देखो ये कोडिंग है, इसका मतलब ये है, और यहाँ पे आ, ये कोडिंग है, इसका मतलब ये है। अच्छा इन दोनों में कोई कॉमन है? Always seek knowledge, speak the truth, नहीं है भाई, इसमें तो नहीं। देखो यहाँ पे नॉलेज मिल गया, इस वाले से नॉलेज हम उठा लेते हैं, इस वाले से नॉलेज, ठीक है। इसकी कोडिंग कहाँ पे है? इसकी कोडिंग तो इसकी कोडिंग यहाँ है, इसकी कोडिंग यहाँ है नॉलेज, और इस वाली कोडिंग, तो इसमें देखो कौन सा कॉमन है, टिम टेम सिक, तो यहाँ पे टिम है, टी आई एम. तो यानी हमको मिला क्या, जो नॉलेज है, नॉलेज की जो कोडिंग मिल गई, टिम मिल गई, ठीक। अब क्या है दूसरा देखते हैं, दूसरा क्या है, इज या ट्रूथ। ट्रूथ कहाँ पे मिलेगा? अच्छा ट्रूथ तो पहले वाले भी इसमें भी है ट्रूथ, अगर हमको ट्रूथ पता चल जाए, या एक चीज़ और देख लेते हैं, हमको ऑलवेज इसमें है सीक, ऑलवेज या सीक, सीक कहीं है, सीक इस वाले में है। अगर यहाँ हम देखें सीक और इस वाले में भी देखें हम सीक, तो इन दोनों में अब कॉमन क्या है, इसकी कोडिंग यहाँ पे है, इसकी कोडिंग यहाँ पे है, इसका क्या है, लिक बिस टैप, तो बीस यहाँ पे मिल गया, बीस यहाँ पे भी है और बीस यहाँ पे भी है। सीक का भी मिल गया हमको, सीक का मिल गया क्या, बी आई एस मिल गया। अब देख रहे हैं ऑलवेज, ऑलवेज बचा भैया, ऑलवेज, तो ऑलवेज की कोडिंग क्या हो जाएगी, नेक, एन ए, ऑलवेज की कोडिंग क्या हो जाएगी, ऑलवेज की कोडिंग हो जाएगी N A K, N A K। इस प्रकार से आपको क्या करना है, इस क्वेश्चन का जवाब देना है। क्वेश्चन आपको देखने में बड़ा लग रहा है, लेकिन क्या है, क्वेश्चन आसान है। ऑप्शन क्या हो जाएगा इसका, ए एकदम से करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलेंगे।
नेक्स्ट क्वेश्चन जो है यहाँ पे विकल्प में क्या है, असंगत आपको चुनना है, ठीक है। तो असंगत चुनने के लिए भाई नंबर तो बहुत बड़ा बड़ा है, अगर आपको नंबर बहुत ज़्यादा मिलता है, जैसे अगर थ्री डिजिट से ज़्यादा मिल रहा है, फोर या फाइव डिजिट, तो हम क्या करते हैं, पहला काम तो इन लोगों को जोड़ने की कोशिश करते हैं। एक सिंगल सिंगल जो डिजिट है उसको हम जोड़ने की कोशिश करते हैं, देख रहे हैं कितना आता है। जैसे तीन दो पाँच, पाँच छः ग्यारह, ग्यारह पाँच सोलह, सोलह चार तीस हो जाएगा। फिर यहाँ पे देखो छः दो आठ एक नौ, नौ तीन बारह पाँच सत्रह। फिर इसमें देखो दो एक तीन पाँच आठ, आठ तीन आठ तीन ग्यारह छः। फिर यहाँ पे पाँच दो सात एक आठ, आठ छः चौदह तीन। क्या कोई चीज़ आपको समझ में आ रही है? यहाँ पे जो है ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा, क्योंकि इन सब का क्या है, जोड़ सेवनटीन आ रहा है, लेकिन यहाँ पे क्या आ रहा है, ट्वेंटी आ रहा है। तो असंगत कौन है? असंगत है ऑप्शन ए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलिए। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या है, अब ये भी क्या है, इसमें भी असंगत देखना है। यहाँ पे लिखा है फोर टू एट थ्री को क्या लिखा है, एट फोर थ्री टू। अच्छा, अगर हम यहाँ पे इन दोनों में अगर हम देखें तो जो इसमें नंबर लिखा है सेम नंबर इसमें भी लिखा है, लेकिन क्या है, प्लेस चेंज कर दिया गया है। जैसे फोर यहाँ पे था तो फोर यहाँ पे आ गया, ठीक, एट यहाँ पे था तो एट पहले आ गया, और यहाँ पे थ्री लास्ट में था तो थ्री पहले आ गया उसके बाद। इसका मतलब यह है कि पहले हमको तीसरा लेटर जो तीसरे पोजीशन पे है उसको पहले पे करना है, फिर जो पहले पे था उसको दूसरे पे करना है, फिर थ्री करना है, फिर टू, ये चीज़ हमको करना है। तो मान लो यहाँ पे ये चीज़ तो है, ठीक है, फॉलो कर रहा है। अब हम इस वाले में देखेंगे, पहले हमको क्या करना है, पहले वन लिखना है, पहले क्या लिखना है, पहले वन फिर सेवन, वन सेवन फिर नाइन थ्री, फिर नाइन थ्री, सही है, इस वाले में तो सही है। फिर इस वाले में देखो, पहले हमको क्या लिखना है, सेवन वन लिखना है, सेवन वन लिखना है, ये गलत हो जाएगा। इस वाले में देख लो, पहले हमको फाइव थ्री लिखना है, फाइव थ्री हो गया, फिर हमको टू वन लिखना है, एक छोड़ के टू वन हो गया। इस वाले में मैंने आपको बता ही दिया कि पहले एट होगा फिर फोर होगा, एट फोर हो गया, यहाँ से थ्री, फिर एक अक्षर छोड़ के टू, ये हो जाएगा। तो इसमें नहीं मैच कर रहा, ऑप्शन सी, यानी ऑप्शन सी क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। अच्छा, अब इस वाले क्वेश्चन को देखिए, इस क्वेश्चन में क्या करना है हमको, इन दोनों की सहायता से ये बीच वाला नंबर हमको बनाना है। क्या है, टू फोर थ्री ठीक है, फिर हमको क्या करना है, टू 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 फिर थ्री वन सेवन, हम ये चीज़ हमको बनाना है। अच्छा, तो क्या करेंगे हम, अगर हम क्या करें, थ्री वन सेवन में से अगर टू फोर थ्री को अगर हम घटा दें तो कितना आ जाएगा, यहाँ पे हो जाएगा फोर, फोर हो जाएगा, और यहाँ पे ग्यारह, ग्यारह में से चार सात हो जाएगा, एक कैंसिल हो जाएगा। अब ट्वेंटी फोर से हमको टू टू मतलब दो सौ बाईस बनाना है। दो सौ बाईस बनाने के लिए अगर हम तीन से मल्टीप्लाई कर दें तो कितना आ जाएगा, तीन चौक के बारह, दो कैरी वन हो जाएगा, फिर तीन सत्ते इक्कीस, एक बाईस, दो सौ बाईस मिल रहा है। अच्छा, इस वाले में हम वही काम करेंगे, देखते हैं क्या आता है। छः सौ इक्कीस में से हम क्या करेंगे, घटा देंगे पाँच सौ अड़तालीस को, पाँच सौ अड़तालीस को घटाइए, ग्यारह में से आठ को घटाइए तीन हो जाएगा, यहाँ से फिर हो जाएगा आपका ग्यारह, ग्यारह में से चार, ग्यारह में से चार तो सात हो जाएगा, ये कैंसिल हो जाएगा। ठीक है, सेवेंटी थ्री आ जाएगा। सेवेंटी थ्री में क्या करना है, थ्री से अगर मल्टीप्लाई कर दो, कितने से, थ्री से मल्टीप्लाई करके देख लो, थ्री का तीन का तीन त्रिक का नौ हो जाएगा और तीन सत्ते इक्कीस हो जाएगा। दो सौ उन्नीस ऑप्शन बी क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। यानी ये लॉजिक जो है इसमें फॉलो हो रहा है। नेक्स्ट है ट्वेंटी थ्री क्वेश्चन। ट्वेंटी थ्री में देख रहे हैं पैटर्न, हम इस पैटर्न में देखेंगे बाईस के बाद तेईस, तेईस के बाद छब्बीस, छब्बीस के बाद सत्ताईस, फिर तीस, फिर इकतीस। बाईस के बाद तेईस हो रहा है, बाईस के बाद एक बढ़ रहा है यहाँ पे, फिर तेईस के बाद तीन यहाँ पे बढ़ रहा है, फिर यहाँ पे एक बढ़ रहा है, फिर यहाँ पे तीन बढ़ रहा है, फिर यहाँ पे एक बढ़ रहा है, फिर यहाँ पे तीन बढ़ना चाहिए। यहाँ पे क्या आ जाएगा, थर्टी फोर, थर्टी फोर क्या हो रहा है भाई यहाँ पे, चाहे इस तरह से आप करिए, बाईस से तेईस हुआ, तेईस से छब्बीस, तेईस से छब्बीस तीन जुड़ा, फिर छब्बीस से सत्ताईस हुआ एक जुड़ा, फिर सत्ताईस में तीन जुड़ा तीस हुआ, तीस में एक जुड़ा इकतीस हुआ, इकतीस में तीन जुड़ा चौंतीस हुआ। या तो आप इस तरह से कर सकते हैं। एक और लॉजिक, जैसे बाईस से छब्बीस, छब्बीस से तीस, तीस से चौंतीस, कैसे, बाईस चार छब्बीस, छब्बीस चार तीस, तीन तीस चार चौंतीस, इस तरह से भी आप कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे तेईस चार सत्ताईस, सत्ताईस चार इकतीस, तो यहाँ पे भी प्लस है, तो दो दो लॉजिक है, चाहे जिस लॉजिक से आप कर सकते हैं। आंसर आएगा कितना, ऑप्शन सी थर्टी फोर आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, इस क्वेश्चन को पढ़ो, four point six five point two.
Four point six, five point two, फिर फाइव पॉइंट एट, फिर यहीं पे जो आ-, जो है हमको फिल करना है। तो फोर पॉइंट सिक्स से फाइव पॉइंट टू, फिर फाइव पॉइंट एट, फिर क्या आएगा, देख रहे हैं यहाँ पे एक चीज़ प्लस हो रहा है, प्लस जीरो पॉइंट सिक्स हो रहा है। अगर इसमें देखो छः में छः जोड़े बारह हो जाएगा, ये आपका फाइव पॉइंट टू हो जाएगा। फिर अगर पॉइंट सिक्स जोड़ दें इसमें तो इतना आ जाएगा। फिर अगर पॉइंट सिक्स जोड़ दें तो कितना आ जाएगा, आठ छः चौदह, ये हो जाएगा पाँच एक छः, सिक्स पॉइंट फोर। ऑप्शन कहीं है सिक्स पॉइंट फोर का, ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम, पच्चीस नंबर। पच्चीस नंबर में क्या करना भाई, चलो पच्चीस नंबर को थोड़ा सा वीडियो को पॉज करके आप लगाओ, उसके बाद मैं बताता हूँ आपको। तो चलो इसमें क्या करना है, इसमें क्या करना होता है इस टाइप के क्वेश्चन को हल करने के लिए, देखो ये बीच वाला हमको निकालना है। इसका मतलब क्या है कि जितने भी इसके चारों तरफ आ, नंबर दिए हैं उन्हीं का हेल्प लेके हमको बीच का नंबर निकालना है। जैसे अब कैसे पता चलेगा, अब यहाँ पे इसलिए दो फिगर में दे दिया है, आपको लॉजिक लगा के क्या करना है, बीस बनाना है। कौन सा लॉजिक लगाएंगे कि बीस बन जाएगा, फिर कौन सा लॉजिक लग रहा है कि बी अट्ठारह बन रहा है। अगर दोनों में सेम लॉजिक काम कर रहे थे, इसमें भी वही लॉजिक काम करेगा। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, अगर हम यहाँ पे देखें चार का आठ में मल्टीप्लाई कर दें, चार अट्ठे क्या हो जाएगा, बत्तीस हो जाएगा, और छः दूनी बारह कर दें तो कितना हो रहा है, बीस हो रहा है। और यहाँ से भी अगर हम वही काम करें, आठ छक अड़तालीस और पाँच छक्के तीस, आठ यहाँ पे अट्ठारह, नौ दूनी अट्ठारह हो जाएगा, और यहाँ पे चार तीन यहाँ बारह, बारह छः अट्ठारह, ऑप्शन ए सही। यानी क्या है, ऑप्शन हमारा जो है ए एकदम करेक्ट हो जाएगा, सी आ जाएगा, सिक्स कितना आ जाएगा, सिक्स आ जाएगा। ठीक है, तो आपको इस प्रकार से लॉजिक लगाना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, ये भाई सबसे खतरनाक क्वेश्चन है जो कि आपको मैंने पहले थंबनेल में भी तो किया है पहले ही। आप इस क्वेश्चन को लगाइए और फिर देखिए, और पहले आप क्या करिए, पॉज करिए वीडियो को, उसके बाद देखिए फिर सोल्यूशन देखिएगा जब मैं सल-, आपको बता दूंगा। अच्छा, अब यहाँ पे हो क्या रहा है, यहाँ पे थर्टी सिक्स बनाना है, यहाँ पे थ्री लिखा हुआ है, यहाँ पे फाइव है, फाइव से एट्टी बनाना है, यहाँ फोर है, तो इसके आगे क्या आएगा, थर्टी सिक्स आया और कैसे होगा। अगर हम थ्री लिया है, यहाँ पे क्या है, थ्री है, अगर हम तीन दूनी छः कर दें, छः का स्क्वायर कर दें, छत्तीस हो जाएगा।
अगर हम पाँच का स्क्वायर कर दें, पाँच का दो से मल्टीप्लाई कर दें, पाँच दूनी दस, दस दाम में सौ हो जाएगा, नहीं होने वाला है। इस टाइप से कुछ नहीं हुआ है। यहाँ पे क्या किया गया है, यहाँ पे पहला थ्री लिख दिया गया है, फिर ए देखा गया है, ए क्या है, एक वर्ग, इसमें भुजा देखा गया है, कितनी भुजा है, चार भुजा है, तो चार से मल्टीप्लाई करो। अब इसके ऊपर कितनी भुजा है, ए एक त्रिभुज है, इसमें तीन भुजा है, तो कितना हो जाएगा, चार तीन या बारह, बारह तीन या छत्तीस। सेम यहाँ पे भी होगा, फाइव है, फिर मल्टीप्लाई क्या है, ये चार भुजा है, चार हो जाएगा, फिर मल्टीप्लाई चार, पाँच चौका बीस चौका अस्सी। सेम अब इसमें हम कर लेंगे फोर मल्टीप्लाई थ्री मल्टीप्लाई, इसमें कितनी भुजाएं हो जाएंगी, one two three four five six, तो चार तीन या बारह, बारह छः बारह, seventy two, option B correct हो जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ntpc में आया है हुआ, ये भी क्वेश्चन क्या है, ntpc में आया हुआ है। अब हमको क्या करना है, ये जो सर्किल है ना, ठीक है, ये चीज़ हमको निकालना है इन तीन नंबर की सहायता से, जो भी आपकी मर्जी वो करना है। ठीक है, तो थ्री अगर हम कर दें उनतालीस है, तो अगर इस इन दोनों को जोड़ दो, सात छः तेरह, तेरह तीन उनतालीस, क्योंकि उनतालीस तेरह का क्या है, गुणज है, तो सात सात छः तेरह, तेरह तीन उनतालीस, अगर यहाँ पे इसको करके देख लो, आ, यहाँ पे क्या है, बारह तीन पंद्रह चौका साठ, तो ये भी यही क्या हो जाएगा, सेम हो जाएगा ना, अट्ठारह और अट्ठारह में छः जोड़ दो कितना हो जाएगा, चौबीस, चौबीस दूनी अड़तालीस, अड़तालीस ऑप्शन है कहीं, ऑप्शन ए सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये भी मिसिंग नंबर का क्वेश्चन है। अब इन दोनों की सहायता से हमको क्या करना है, ये चीज़ निकालना है। इसका मतलब क्या है, इन दोनों का हेल्प लेके हमको ये नंबर निकालना है। तो तीन, तीन दूनी, हाँ, तीन त्रिक का नौ, तीन का अगर मल्टीप्लाई हम तीन में करें, तीन त्रिक का नौ, तो ये नौ यहाँ पे हो जाएगा। यहाँ पे तीन नवा ये हो जाएगा सत्ताईस। भाई यहाँ तो ये वाला लॉजिक नहीं लग रहा है, तीन नवा सत्ताईस नहीं हो पा रहा है। फिर क्या होगा, चार का चौबीस, यहाँ पे छब्बीस आ जा रहा है। फिर क्या करेंगे हम, देखते हैं दूसरा लॉजिक क्या हो जाएगा। अगर हम तीन का स्क्वायर करें प्लस तीन का स्क्वायर कर लें, तो तीन त्रिक का नौ नौ अट्ठारह हो जाएगा। अट्ठारह को दो से भाग कर दें तो नौ हो जाएगा। इसमें देखो तीन का स्क्वायर प्लस नौ का स्क्वायर, तीन त्रिक का नौ प्लस नौ नौ इक्यासी, तो ये कितना आ जाएगा नब्बे, नब्बे का आधा पैंतालीस। क्या हो रहा है, इसका मतलब इन दोनों में फॉलो हो रहा है, इसमें भी फॉलो हो रहा है, तो इसमें भी वही चीज़ फॉलो होना चाहिए। ठीक है, फॉलो होना चाहिए। तो अब क्या करेंगे हम, इस वाले को चेक करेंगे, दो का स्क्वायर करिए प्लस दो का स्क्वायर करिए, वन का टू कर दीजिए। तो दो दूनी चार, दो दूनी चार आठ, आठ बट्टे दो, दो का आधा चार। ऑप्शन क्या हो जाएगा, ए सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन ब्लड रिलेशन का है, देखते हैं हम। मोहित का पुत्र रोहित है। चलो यहाँ पे डायग्राम बनाते हैं हम। मोहित का पुत्र क्या है, रोहित कौन है, मोहित का पुत्र, मोहित, मोहित का पुत्र है कौन, रोहित। मोहित का पुत्र रोहित, जिसकी शादी गीता से हुई है। किसकी शादी, रोहित की शादी किससे हुई है, चलो शादी भी करा दिए गीता से। गीता के पति का इकलौता भाई देव, गीता के पति हैं रोहित, रोहित के भाई हैं इकलौते भाई हैं देव। देव ब, जो है बबीता का पुत्र है। बबीता का पुत्र मतलब क्या है कि मोहित की कोई पत्नी होंगी बबीता, ठीक है, उसका पुत्र कौन है, देव है, ठीक है। अब देखो बबीता और जमिता दोनों बहनें हैं, बबीता है उसके बाद जमिता है, जमिता, बबीता और जमिता दोनों क्या हैं, बहनें हैं और अपने माता पिता की दो संतानें हैं। इसका मतलब अगर इनके ऊपर की बात करें, इनके पिता की बात करें, तो इनके जो है माता पिता के दो ही संतान हैं। कौन, बबीता और जमिता, बबीता और जमिता, ठीक है। फिर आगे क्या है, तो यहाँ पे पूछ रहा है कि बबीता का गीता से क्या संबंध है, बबीता का, बबीता का गीता से, तो यहाँ से रिलेशन बनेगा से से क्या का की तरफ, तो गीता की बबीता क्या लगेगी, गीता के ये हैं रोहित हस्बैंड है, ठीक है, और इनकी माँ क्या लगेंगी, इनकी सास लगेंगी। ऑप्शन सी इसका करेक्ट हो जाएगा। अब क्या भाई, इस वाले क्वेश्चन में क्या है, ये अर्थमेटिकल कैलकुलेशन वाला क्वेश्चन है, तो इसको क्या करना है हमको, ऑप्शन से क्या करना है, ऑप्शन चारों ऑप्शन चेक करना है, फिर हमको उत्तर देना है। जैसे पहले हम ऑप्शन ए को चेक करते हैं, फाइव प्लस के जगह पे अगर हम भागे कर दें, प्लस की जगह पे भागे कर दें, देखो क्यों नहीं पहला होगा, अगर हम प्लस की जगह पे यहाँ भागे हम कर दें फिर सिक्स लिख दें तो कभी थर्टीन आना मतलब आएगा, अगर इसका, क्योंकि ये कटने वाला ही नहीं है, ये कटेगा नहीं कटेगा। अब यहाँ पे हम प्लस का चिन्ह लगा दें, थ्री कर दें, तो ये चीज़ क्या कटेगा नहीं कटेगा, यानी पहला ऑप्शन तो ऐसे ही फेल हो गया, ठीक है। अब दूसरा ऑप्शन देखो, यहाँ पे क्या है, भागे की जगह पे गुणा, गुणा की जगह पे भागे करना। चलो इसको देख लो, फाइव प्लस सिक्स भागे की जगह क्या करेंगे हम, गुणा निशान लगा देंगे और क्या लिख देंगे, three minus two divided by गुणे की जगह पे भागे डिवाइडेड बाई फाइव। ये भी नहीं होने वाला है क्योंकि इसका अगर हम इसमें भाग करेंगे तो फिर ये पूरा पूरा नहीं कटेगा। इस वाली चीज़ को देखो अब ऑप्शन सी को, यहाँ पर जाएगा क्या, फाइव प्लस की जगह पे मल्टीप्लाई सिक्स कर दो, ठीक है, फिर भागे को भागे रहने दो, फिर दो हो जाएगा यहाँ पे।
क्या हो जाएगा? थ्री, भागे को भागे यहीं रहने दो, फिर माइनस टू हो जाएगा और जहाँ पे गुणा है वहाँ पे प्लस हो जाएगा, फिर फाइव हो जाएगा। अब देखो क्या थर्टीन आ रहा है, यहाँ से हो जाएगा क्या आपका तीन से तीन दूनी छः तो पाँच दूनी दस, माइनस दो प्लस पाँच, तो दस पाँच पंद्रह हो जाएगा, पंद्रह में से दो घटाएंगे तो तेरह आ जाएगा। तो ऑप्शन क्या हो जाएगा, सी सही हो जाएगा। तो इस प्रकार से आपको क्या करना है, चारों ऑप्शन को चेक करके इसका जो है आंसर देना था। तो ये जो है rrb je में जो है 2019 में ये क्वेश्चन आया हुआ है। तो इस प्रकार से भी क्वेश्चन आते हैं। तो आज जो है आपके ये थर्टी क्वेश्चन जो है हमने कंप्लीट किया, आपको पढ़ाया, आपको बताया विद कॉन्सेप्ट। अगर आपको किसी भी क्वेश्चन में कोई भी प्रॉब्लम आ रही है तो आप हमें जो है कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए, और क्वेश्चन का नंबर, क्वेश्चन कौन सा नंबर का क्वेश्चन है उसके जो है उसके बारे में आप लिखिए, फिर हमको बताइए किस क्वेश्चन में हमको प्रॉब्लम हो रही है। तो आपके लिए ऐसे ही जो है कंटिन्यू वीडियो हम बनाते रहेंगे। आप वीडियो को पर डे जो है देखा करिए। हाँ, कुछ रीजन से हम दो दिन वीडियो नहीं बना पाए, लेकिन आपको जो है कंटिन्यू वीडियो मिलती रहेगी। और, अ, मैं प्रयास कर रहा हूँ, अ, ये प्रयास हो रहा है मेरे तरफ से कि मैं जो है टॉपिक वाइज वीडियो बनाऊँ। जो है क्या बनाऊँ, आप, आपके लिए टॉपिक वाइज वीडियो रहेगी, और उसके साथ जो rrb में प्रीवियस ईयर के जितने क्वेश्चन रहेंगे हम उसको कवर करेंगे। पहले आपको टॉपिक समझाएंगे, जो भी टॉपिक रहेगा, फिर उस, उससे से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन पेपर में आए हुए हैं हम जो है उसको कराने का प्रयास करेंगे। सकता है नेक्स्ट वीडियो में आपको इसी तरह से आपको वीडियो मिले। तो चलिए वीडियो को यहीं पे हम, अ, समाप्त करते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद।